नमस्कार, आप देख रहे हैं bageshwar bulletin और मैं हूं आपके साथ लता। चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। कपकोट में वन्यजीव तस्करी के मामले में काफली कमेड़ा लोहार खेत के युवक को गिरफ्तार किए जाने का विरोध होने लगा है। दरअसल मामले को लेकर ग्राम प्रधान के अलावा अन्य ग्रामीण आज जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे और मामले को की निष्पक्ष जांच की मांग करने लगे। ग्रामीणों का कहना है कि पुलिस की ओर से गिरफ्तार किया गया युवक प्रवीण सिंह निर्दोष है और उसे लालच देकर साजिश के तहत मामले में फंसाया गया है। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार किया गया युवक वाहन चलाकर अपने घर का पालन पोषण करता है और ऐसे में युवक को गिरफ्तार किए जाने के बाद उसके परिवार पर आर्थिक संकट भी मंडरा रहा है।
है जिलाधिकारी महोदय से मिलने आए हैं। कल एक निर्दोष व्यक्ति को जो अपने टैक्सी चलाकर अपने जीवन यापन करता था, उस नौजवान को गलत तरीके से वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर कारागार भेजा गया। हम चाहते हैं कि हम भी वन प्रेमी हैं, हम भी चाहते हैं कि पर्वतीय क्षेत्र में कहीं भी वन तस्करी न हो, इस पर रोक लगे, हम भी इसके समर्थन में हैं।
गलत तरीके से जो है वन तस्करी में जो है उसको फंसाया गया है। समस्त bageshwar की जनता से जो है एक निर्दोष व्यक्ति को, एक गरीब टैक्सी ड्राइवर को, ठीक है, इसकी निष्पक्ष जांच करने के लिए हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डी एम साहब के पास आए हैं। आज हमारे जो है दो गांव के प्रधान और समस्त जो है हमारे साथ जनता आई हुई है कि निर्दोष व्यक्ति को जो है बाहर निकालना जरूरी है, क्योंकि उसकी जो है भली भांति जांच करनी जरूरी है। जो तस्करी करता है, जो सम्मिलित है, हम सरकार से रिक्वायरमेंट करते हैं, गवर्नमेंट से रिक्वायरमेंट करते हैं, उसके फिंगर प्रिंट भी चेंज होने, जांच होनी चाहिए, फिंगर प्रिंट की भी जांच होनी चाहिए।
bageshwar जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों की हालत खस्ताहाल हो चुकी है, लेकिन विभागीय अधिकारी सड़कों का हाल जानना तो दूर ग्रामीणों का फोन तक नहीं उठाते। ताजा मामला कपकोट के गौरी उड़ियार गांव का है, जहां पर प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत बनाई गई गौरी उड़ियार पुरकोट सड़क की हालत बद से बदतर हो चुकी है। वहीं आज कपकोट के पूर्व विधायक ललित फरसवाण और पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष हरीश एठानी ने गौरी उड़ियार गाँव का भ्रमण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि साथ ही साथ सड़क में जगह जगह पर गड्ढे बने होने के साथ ही सड़क के किनारे घास की झाड़ियां भी उगी हुई हैं, जिससे कि लोगों को सड़क पर वाहन चलाने के दौरान खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो वहीं दूसरी तरफ बालीघाट पंद्रपाली हड़बाड़ मोटर मार्ग की भी यही हालत बनी हुई है। इस दौरान क्षेत्र के ग्रामीणों ने कहा कि सड़क की हालत को लेकर कई बार उनकी ओर से संबंधित विभाग को फोन भी किया गया, लेकिन विभाग की ओर से अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई और हाल ये रहे कि फोन करने पर अब तक फोन का कोई जवाब नहीं दिया गया है।
बालीघाट गौरी उडियार पुरकोट मोटर मार्ग है जो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत निर्मित थी।
ग्राम प्रधान जी दिनेश पांडे जी के साथ आज हम सब लोग गौरीडियार गांव में पहुंचे। पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष, क्षेत्र के सम्मानित जिला पंचायत सदस्य और क्षेत्र के सम्मानित क्षेत्र पंचायत सदस्य आदरणीय सुरेश केतवाल जी, आदरणीय रमेश रणिया जी सहित पूर्व जिला पंचायत के उपाध्यक्ष आदरणीय देवेंद्र परिहार, सभी लोगों ने गौरीडियार क्षेत्र का भ्रमण किया और जो सड़क की दुर्दशा प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क के तहत हमने देखी, ये बहुत दुखदाई स्थिति में है। दोनों ओर झाड़ियां इतनी ज़्यादा हो रखी है कि कोई भी घटना घटित हो सकती है और विभाग तत्काल उक्त मोटर मार्ग का संज्ञान ले और जो झाड़ियां से गांव को नुकसान हो रहा है, लोगों को नुकसान हो रहा है, उसका तत्काल कटान करके लोगों को राहत दे, यही हम लोगों की प्रार्थना है। और दूसरी सड़क जो है बालीघाट पंद्रह बाली हड़बाड़ मोटर मार्ग है, जिसमें दोनों साइड झाड़ियों का बहुत ज़्यादा घनघोर स्थिति हो रखी है, उसकी भी हम स्थिति को देख के आ रखे हैं, उसको भी काटना बहुत जरूरी है। और मोटर रोड में जितने गड्ढे हम सब लोग दोनों मोटर मार्गों में देख के आ रखे हैं, उनकी स्थिति से लग रहा है कि हमारी बहनें, हमारी माँ अब जब अस्पताल को जाती होंगी या जब इलाज कराने जाती होंगी तो उनको कहीं ना कहीं सड़कों की वजह से दुख दर्द होता होगा और कहीं ना कहीं जनप्रतिनिधि को कोसने का काम करती होगी। तो आज हम सब लोग यहाँ पर आए हैं तो हमारा नैतिक दायित्व, नैतिक कर्तव्य है। अपने पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष जी के साथ, हरीश सेठानी जी के साथ हम सब लोग यहाँ पर पहुंचे हैं और हम चाहते हैं प्रशासन तत्काल सड़क का संज्ञान ले और दोनों सड़कों की झाड़ियों के साथ साथ गड्ढों का भरान करने का तत्काल आदेश जारी करें।
रोड की झाड़ी कटान कर दो और इसमें जगह जगह टूट भी रही है रोड। उनको कोई जो वहीं फोन ही नहीं उठाते हैं। दो तीन बार ऑफिस में भी चले गया हूँ, पता नहीं वो फोन क्यों नहीं उठाते, ये पता नहीं उनका। और रोड की हालत ऐसी हो रही है, अगर बाघ शेर बच्चे भी जा रहे हैं तो सांप का डर है, बाघ का डर है, बिल्कुल पूरी झाड़ी है, पूरी झाड़ी है और गाड़ी का पता ही नहीं चल रहा रोड कहाँ पर है करके ही पता नहीं चल रहा, ऐसी हालत है।
पूरा इसमें।
दूसरी गाड़ी आएगी तो क्या होगा? लगाओ।
एक गाड़ी अगर दूसरी आ जाती है पास देने के लिए जगह नहीं है, ऐसी हालत मैंने कई बार कह चुका हूँ इनसे और मानते ही नहीं, करते ही नहीं, क्या पता नहीं। या तो हमारे गांव वालों को दे दे पैसा, हमारे गांव वाले कर देंगे इसको। पिछली बार मैंने अपने गांव के वो ठेकेदार साहब थे परिहार जी ने कहा कि अपने गांव वालों को लगा दो करके मैंने उनको दिया, उन्होंने फर्स्ट क्लास रोड, गांव वालों ने अच्छी रोड बना दी, अपने गांव की रोड है ना।
bageshwar में छात्र संघ के पदाधिकारियों ने एम ए फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट घोषित कराने की मांग उठाई है। वहीं मांग को लेकर छात्र संघ ने प्राचार्य अंजू अग्रवाल के माध्यम से कुमाऊं यूनिवर्सिटी के परीक्षा नियंत्रक को ज्ञापन भेजा है। दरअसल छात्र संघ पदाधिकारियों का ये कहना है कि सरकार की ओर से कुछ नई भर्तियां निकाली जानी है, जिसमें प्रवक्ताओं की भर्ती मुख्य है, लेकिन परीक्षा परिणाम घोषित नहीं होने की वजह से छात्र छात्राओं को प्रवक्ता भर्ती में शामिल होने में समस्याएं हो रही हैं, जिसके लिए परीक्षा नियंत्रक से उन्होंने अपील की है कि एम ए फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट जल्द से जल्द घोषित किया जाए, जिससे कि परीक्षा पूरी कर चुके छात्र प्रवक्ता भर्ती में शामिल हो सके।
आज हमारे द्वारा प्राचार्य महोदया को कुलपति जी के नाम एक ज्ञापन दिया गया, जिसमें एम ए अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं का अभी परीक्षा परिणाम घोषित नहीं हुआ है, जिस कारण उन्हें कई परेशानियों का सामना आपको झेलना पड़ रहा है। प्रवक्ता भर्ती दो हज़ार बीस इक्कीस अभी तत्काल अभी आई है, जिससे वो छात्र छात्राएँ एग्ज़ाम देने के बावजूद भी उनका रिजल्ट नहीं आने के कारण वह इस एग्ज़ाम को देने से वंचित हैं। इसलिए हमने कुलपति जी के नाम यहाँ ज्ञापन दिया है, जिसमें हमने उम्मीद यह रखी है कि उनसे कि वो जल्द से जल्द परीक्षा परिणाम घोषित करने का कष्ट करें। इस संदर्भ महाविद्यालय परिसर में ज्ञापन दिया। प्राचार्य जी के माध्यम से हमें आश्वासन मिला है कि जल्द से जल्द अगर बात की जाएगी, चार पाँच दिन के भीतर एम ए फाइनल ईयर के सभी स्टूडेंट का परीक्षा परिणाम घोषित हो जाएगा। एम ए के जो अंतिम सेमेस्टर के छात्र छात्राएं जो अभी लेक्चरार के टेस्ट देने से वंचित हैं, वो उम्मीद कर रहे हैं कि जल्द से जल्द उनका भी परीक्षा परिणाम घोषित हो जाए, ताकि वो भी इस टेस्ट को दे सकें, क्योंकि यह टेस्ट तीन चार साल के बाद लगभग इतना ही टाइम लग जाता है कि सरकार द्वारा यह भर्तियाँ निकाली जाती हैं, जिसमें कि जिस प्रकार से कई छात्र छात्राएं इस टेस्ट इस, इसी माध्यम से वंचित रह जाते हैं। इस संदर्भ में हमने उम्मीद रखी है प्राचार्य महोदय महोदया जी से कि जल्द से जल्द परीक्षा परिणाम घोषित।
बागेश्वर में कोरोना महामारी को लेकर फैलाए जा रहे जागरूकता अभियान के तहत अब पालिका की ओर से नगर में कैंप लगाकर लोगों के स्वास्थ्य जांच की जा रही है। वहीं इस बारे में जानकारी देते हुए नगर पालिका अध्यक्ष सुरेश खेतवाल ने बताया कि नगर पालिका के सभी वार्ड में टेस्टिंग कैंप लगाए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि पालिका की ओर से नगर के सस्ते गले की दुकान पर भी कैंप लगाकर लोगों की जाँच की जा रही है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जिले के स्टेजिंग एरिया को भी पालिका के कर्मचारियों की ओर से लगातार सैनिटाइज किया जा रहा है। और इस मौके पर उन्होंने ये भी कहा, नगरवासियों से स्वस्थ और सुरक्षित रहने के साथ ही कोरोना लक्षण दिखाई देने पर टेस्ट कराने की भी अपील की है।
जी, अभी टेस्टिंग बढ़ाने के लिए हमारी एक जिलाधिकारी के अध्यक्षता में बैठक हुई थी। उसमें ये तय किया गया थी वार्ड वाइज भी टेस्टिंग की जाएगी और वार्ड में जो कंट्रोल की दुकानें हैं, सरकारी सस्ते गल्ले की दुकानें हैं, वहाँ पर भी बैठ के किया जाएगा। तो और हमने इससे पहले भी प्रयास किया, बिलोना और कठायतबाड़ा में हमने एक कैंप लगाया जिसमें कि बहुत अधिक संख्या में तो नहीं आए पर कुछ आए, पर लेकिन लोग डर रहे हैं। पर मेरा आपसे आपके माध्यम से यही अपील है लोगों से कि अधिक से अधिक आएँ और टेस्ट कराएं और सुरक्षित रहें। जी ज़रूर, अभी बागेश्वर में जो है कोरोना संक्रमित जो है वो उनकी संख्या बढ़ते जा रही है। उसका मुख्य कारण एक ही है कि इस बीच जो है टेस्टिंग भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी है। अब वो टेस्टिंग जो है नगर क्षेत्र में भी ज़्यादा हो रहे हैं, तो इसलिए कोरोना पॉजिटिव भी ज़्यादा आ रहे हैं। तो नगर नगर पालिका संक्रमण से बचाव के लिए शुरू से कार्यरत है और अभी भी जो है नगर पालिका द्वारा जितने भी क्वारंटाइन सेंटर हैं, आइसोलेशन सेंटर हैं और अपना बिलोना है, वो सभी जगह जो है सैनिटाइज कर रही है और जिन घरों में भी अगर कहीं निकल जा रहे हैं जिनके द्वारा सूचना दी जा रही है उनके घरों को भी सैनिटाइज किया जा रहा है। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि लोगों से कि कि अभी जो है कोरोना का संक्रमण बहुत बड़ा हुआ है, खतरा टला नहीं है, इसको बहुत हल्के में न लें।
bageshwar में बढ़ रहे कोरोना मामलों को लेकर अपर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर वी के सक्सेना ने बताया कि जिले से आज कोरोना वायरस संक्रमण की जांच के लिए एक सौ पचानवे लोगों के सैंपल भेजे गए हैं। तो वहीं अब तक जिले से बाईस हजार छप्पन सैंपल जांच के लिए भेजे जा चुके हैं, जिनमें से अभी तक जिले में कोरोना के सात सौ अड़तीस पॉजिटिव मामले सामने आए हैं, जिससे कि जिसमें छह सौ साठ मरीजों को ठीक होने के बाद उन्हें कोविड अस्पताल से डिस्चार्ज किया जा चुका है। तो वहीं बचे हुए पचहत्तर संक्रमित मरीजों का इलाज कोविड अस्पताल में किया जा रहा है। तो इसके अलावा जिले में अब तक कोरोना से तीन लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं जिले में आज कोरोना के आठ नए मामले सामने आए हैं और इसके अलावा सोलह मरीजों को आज ठीक होने के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया है। और इसी के साथ bageshwar bulletin में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए news thirty one Uttarakhand. नमस्कार।
हर खबर में होगी हमारी नज़र। खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।